नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज विंटर स्पेशल में मैं लेकर आई हूँ मक्के का मलीदा, यानी कि makki churma, जिसे हमारे उत्तरी भारत में सर्दी के टाइम बहुत बनाया और खाया जाता है। और जिन घरों में जो बच्चे makki ki roti खाना पसंद नहीं करते हैं, यदि उन बच्चों को ये makki ka malida या makki churma बनाकर खिलाया जाए तो वो बड़े ही शौक़ से खाते हैं और ये हमारी बॉडी को गर्म रखता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो आइए चलिए देखते हैं इसे हम कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से मैंने मक्की के आटे को छान कर ले लिया है। और दोस्तों ध्यान रहे, इस मक्की के आटे को हमें गर्म पानी के साथ ही लगाना है। और दोस्तों देखिए ये बाइंड हो गया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी हाथ में लेते हुए इस तरीके से इसे मसाज देंगे जब तक ये प्रॉपरली सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए दोस्तों, आटा हमारा लगभग दो तीन मिनट मसाज देने के बाद सॉफ्ट हो गया है। बस हमें इसी तरीके का चाहिए। अब जितनी बड़ी रोटी बनानी है उस हिसाब से डो को हाथ में लीजिए, गोलाकार दीजिए, पानी के हाथ से इस तरीके से इसे बढ़ाइएगा। और अब ये गोल हो गई है। अब हाथ में हल्का सा पानी लगा करके हथेली उंगली की मदद से बढ़ाते हुए रोटी को हम इस तरीके से बड़ा कर लेंगे। देखिए दोस्तों, मैंने रोटी को प्रॉपरली बड़ा कर लिया है। अब इसे मैं गर्म तवे पर सिकने के लिए डाल दूंगी। और दोस्तों, गैस का जो बड़ा बर्नर है उस पर मैंने गैस को मीडियम रखा हुआ है फ्लेम को। अब मैं दूसरे तरीके से बनाती हूँ। अब सूखे आटे से मैं डस्ट करूँगी और इस तरीके से गोलाकार दूँगी। अब मैं बर्तन में भी सूखा आटा डाल दूँगी और उंगली हथेली से थपथपाते हुए रोटी को गोलाकार शेप दूंगी। देखिए हमारी रोटी प्रॉपरली गोल हो गई है। इसे भी अब मैं तवे पर सिकने के लिए डाल दूंगी। ऊपर से हल्का सा पानी लगा दूंगी ताकि जो सूखा आटा है वो हट जाए और गैस की फ्लेम मैं मीडियम ही रखूँगी। अब एक तरफ सिकने पर अब इसे मैं पलट दूंगी और दूसरी तरफ भी अच्छी तरह से इसे सिकने दूंगी। थोड़ी देर बाद देखिए दोस्तों, पीछे से अच्छी तरह से रोटी सिक गई है। अब इसे मैं बड़े बर्नर पर तेज़ फ्लेम करके डायरेक्ट इसे सेकूंगी। देखिए दोस्तों, रोटी हमारी फूलना स्टार्ट हो गई है और रोटी हमारी बहुत अच्छी बन करके तैयार हुई है। तो देखिए दोस्तों, मेरी मक्के की रोटी बनकर तैयार है। अब मैंने इसे एक बर्तन में रख लिया है। अब जितना मीठा खाना है उसके लिए मैंने इसमें गुड़ की शक्कर डाली है। यदि गुड़ की शक्कर नहीं है तो आप गुड़ डाल सकते हैं। ये मैंने pure ghee डाला है, चाहे तो आप मेल्ट करके डाल सकते हैं, लेकिन रोटी गर्म है, अपने आप मेल्ट हो जाएगा। अब गरम-गरम रोटी को ही शक्कर और घी के साथ अच्छी तरह से हम तोड़ लेंगे। अच्छी तरह से मसल करके इसका हम मलीदा तैयार करेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारा मलीदा बनकर के तैयार हो गया है। अब आप इसे छोटे-छोटे पोर्शन में इस तरीके से बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरा makki ka malida बन कर के तैयार है।
और आप चाहें तो इसे गोलाकार शेप में भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, बनाइएगा इन ठंडियों में और अपने बच्चे को ज़रूर खिलाइएगा और बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thanks for watching. मिलती हूँ ऐसी ही एक और विंटर स्पेशल रेसिपीज़ के साथ जल्दी ही। तब तक के लिए बाय बाय।